हेलो स्टुडेंट, आजम चेप्टर नंबर 6 नर्मदा में या स्टाट करेंगे, राइटर का नाम है रमण सोनी आ प्रवाद्स वरनर्मा लेखके लोक माता नर्मदा नो सरण भासामा सरस परिजे कराव्यों छे नर्मदा में या खरा अर्थमा गुजरातनी लोक माता छे, जिवा दोरी छे, आवद लेखके अपने पोते प्रवास मारता हो ये तेवी सरण प्रसाट सेली मा करी छे चालो, त्यारे आज एक नवी चर्थनों प्रवास करिए आज हम एक नए टाइप का प्रवास करेंगे मिन्स घुमने जाएंगे मुसाफरी कितनी लंबी छे, मुसाफरी कितनी लंबी है, खबर छे, आपको पता है 1312 किलोमीटर जे टली, 1312 किमी तमने थसे अरे कितली लंबी, क्यारे पूरी थाए, ने केवा ठाकी जवाए पन आपडे पंखीनी पांखे ने पाणी ना प्रवाहे प्रवास करीशू नई थाक लागे, नई खोटो समय जाए, ने मजा इटली जाऊशे मनने तयार राग जो, आपडे छेक दूर पोची जहिए शीए खुजरात नी पूर्व भाजुव शरू थाए छे, मध्यप्रदेश खुजरात की पूर्व साइट क्या शरू होता है, मध्यप्रदेश आपडे जहिशू, मध्यप्रदेश पूर्व तरफ, हम कहां चलेंगे, मध्यप्रदेश में और पूर्व की तरफ, त्यां मैकल नाम नो परवत छे वहाँ पे क्या है, मैकल नाम का परवत है एनी तड़े टीमा एक विशाड सरोवर छे, अमर कंटक उसकी तल हटी में एक बड़ी सी जील है उसका नाम क्या है, अमर कंटक त्यां थी निकडे छे अपनी नर्मदा मिया वहाँ से क्या निकलता है, नर्मदा मिया आकाश मा उचे ने उचे जहिए, तो भारत दिशना बे आडा भाग पाड़ती एक चड़ हड़ती ने सरकती रेखा देखा है इस नर्मदा हम आकाश में से देखते हैं, तो भारत के दो पाट करती है उपरनो भाग उत्तर भारत ने नीचे नो भाग दक्शिन भारत, उपर के ओर क्या है उत्तर भारत और नीचे के ओर दक्शिन भारत वड़ी कहीं केटला 1 किलोमीटर सुधी तो नर्मदानी बदने बाजुबी उच्चा परवतों छे और कितने 1 किलोमीटर तक नर्मदा की साइट में दो उच्चे लंबे परवत है उत्तर मां विंध्य औने दक्षीन मां साथ पूडा और बीच में क्या बहती है नर्मदा तमने खबर छे नर्मदानों अर्थ जे आपणने आनन्द एटले के नर्म आपे दे नर्मदा एना किनारापर नी कुद्रती शोभा आपणने आनन्दित करीमुके एवी छे खे ठेर व्रुक्षो ने साथे साथे चाले आवता उचा नीचा पहाडो क्यांक लिलो तरी वाड़ा सुन्दर खुला मेदानों नर्मदा क्यांक एकदम शान्थ अनि क्यां दोडती कुडती एटले के रेवा पण कहे छे नर्मदा का मिनिंग क्या होता है आनन्द मिन्स नर्म और उसके जो किनारे मिन्स उसके जो तर्थ है वो बहुत ही सुन्दर है और बहुत सारे वाँ पे ट्रेस भी है और उचे नीचे पहाड भी मिन्स परवत भी आते है और कहीं पे तो बहुत ही घ्रीनरी है और कहां पे नर्मदा बहुत शान्थ है इसलिए नर्मदा को रेवा भी कहते हैं रेवा एकले कूदनारी रेवा मिन्स कूदनारी क्यांक ए दोत बनी जाय चे निक्यांक पोड़ा पटे धीर गंबीर वहे चे आवी सरस्न दी आपना रुशी मुनियो तो एनना सुन्दर किनारे यात्रा करी एवा वखान करता थाकताज नथी तमने तमरा दादा दादी ये आस्त रोत गाता पण सांबड़े आसे त्वधिय पाद पंकजम नमामी देवी नर्मदे लो आम बात करता करता आपने जबलपूर पासे भेडा गाट आवी पोचिया हम ऐसे ही बाते करते करते हम कहां पे पोचिके जबलपूर भेडा गाट सुन्दर जगा छे आरस पाहान ना गेरा पीडा खड़को वचे शांत वैतो प्रवा जान्दनी राते नोका विहान नी एवी तो मजा आवे नेया जुहो पर्वतो कितला नजी गावी गया छे जाने वाते वळग्या छे आ जग्याने बंदर कूत कहे छे आरस पाहान के यलो चट्टानों के बीच में नर्मदा निकलती और वहाँ पे बहुत ही वो शांध है और वहाँ पे उस जगा को क्या बोलते हैं बंदर कूत आ पर्वत पर्थी सामेना पर्वत पर ने त्यां थी वड़ी पाछा आ पर्वत पर वांधरा कुदा कूत करया करे वच्चे नदी माता जोया करे ए वांधरा कूत कहे छे चुना जमा नामा शुगरवीर शैनी को पोता ना गोड़ा पर अहीं थी कुदा विज़ता ने त्यां जुओ एकसो आठ पगत्या वालू चोसर जोगणियों नू घोरी शंकर मंदीर आ नर्मदा मैयाने कीनारे मंदीरों किटला बदाने ठे ठे वहां पे जो परवत है वो बहुत ही नजीग है मिन्स पास में है तो वहां पे जो बंदर है वो दोनों परवत के बीच में चंपिंग करते हैं और पूराने जमाने में जो सैनीक थे वो अपने घोड़े के साथ वहां पे चंप करते थे और बहाँ पे 108 पगत्या वाला 64 जोगुणियों का गोरी शंकर मंदिर था और नर्मदा मिया के तट पर कितने सारे मंदिर है हवे थोड़ा आगर जहिशू ने नदीनी साथे साथे पूर्वती पस्चिन तरफ मुशर धार थी पन वधारे वर्सात पड़े देने सूंक गई है अब हम आगे चलते हैं नदी के साथ साथ में पूर्वत से पस्चिन की तरफ वाँ पे बहुत बारिश हो थी उसे क्या कहते हैं दुआ धार वर्सार दुआ एतले धुमाडों ने धार एतले पाणी नी धारा दुआ मिस बहुत सारा धुमाडा और धार मिस पाणी की धारा आद धुआ धार नामनी जगा है नर्मदा दोध नीजेम पड़े जे यहाँ पे जो दुमादार नाम की जगह है वहाँ पे नर्मदा दोध के जैसे गिरती है उचा परवत पर्थी नीचे मोटी शिला ओपर पड़े वहाँ पे बहुत बड़े परवत पे से नीचे गिरती है आथी फीन भरेला सफेद पाणी उचड़े ने एनी आसपास इतला बदा जीना जीना बिंदुओ उड़े इक जानो तुमाडो जोईलो केटलू सुन्दर द्रश्य तड़को होई तो मेग धन्यूश्य पर देखा है बड़े से परवत पे से जब नर्मदा गीरती है तो वहाँ पे चाग भरावा पानी उचलता है और उसके आसपास कितने छोटे छोटे बिंदु होते हैं तो वो बिंदु देखके जैसे हम तुमाड देखते हैं ऐसा लगता है कितना शुन्दर पिक्चर होगा और जब वहाँ पे तूप होती है तब रेंबो भी दिखाई देता है ने पानी पढ़वानों अवास तो सीहनी घर्जना जेओ आजू बाजू खुलो प्रदिश आगर जता प्रवा है सहेज थीमो पड़े हम आगे जाते है तो वहाँ पे जो पानी क्या पानी है वो जो प्रवा होता है वो थोड़ा सा स्क्लो हो जाता है आ पन पत्थर शंक जीरूना सफेद सुवाना पत्थर छे थाएक के थोड़ा मीणी लईए हवे थोड़ीक जडब करी शोने इटारसी होशंगाबाद आगर नर्मदाने किनारे त्रासा अनिदार पत्थर हो जे इटारसी और होशंगाबाद के आगे चो किनारा है वहाँ पे अनिदार मिस धारदार पत्थर है वहाँ पे पेर ध्यान से रखना पड़ता है पण आपने तो पंखी नी आखे उंचे पंखी नी पाखे चड़प थी आगर चालिये वा हवे गुजरात मा प्रवेशी गया अब हम गुजरात में आ गये गणे सुधी तो नर्मदा मत्यप्रदेश ने गुजरात नी सरहदे चाले ने पछी गुजरात मा प्रवेशे छे बहुत तक तो नर्मदा मत्यप्रदेश और कुजरात के बोडर से ही चलती है अब हम कुजरात में आ गए केवडिया नजिक कुरा गा में शुल पानेश्वर महादेव ना मंदीरे प्रणाम करी आगर चालिये कौनसा है केवडिया के पास में शुल पानेश्वर महादेव के मंदीर में प्रणाम करके फिर हम आगे चलते हैं पेलु देखाई भरुत चिलानु नवागाम और विश्वकी आथमी अजईबी आसा ही सरदार सरोवर बंथ आज जर्ड राशी थी कुजराद और राजस्थान ना करोडो लोकों नी तरस छिप से और जमीन ने सिंचाईनों पन लाब मर से ये जो बहुत सारा पानी इसमें होगा उसमें कुजराद और राजस्थान के करोडों लोकों को तरस से छिपाएगा और उससे भुमी की सिंचाई में भी मदद होगी विश्वनी सउथी मोटी क्रोकिट अस्तरवाडी नर्मदानी मुख्यों नहेर नर्मदाना चड़ने ठेट राजस्थान सुधी पोचार से आम आ नर्मदा नदी ना खंपातना अखात मा वियर्थ वईजता पाणी नो कारश्यम उप्योग करवा मनिशे के वो भगीरत प्रयाश्ट कर्यों छे नमामी देवी नर्मदे ये जो नर्मदा का पानी है वो खंपात में जो अखाते वापे ऐसे ही वेश्ट होता है इसलिए उसे क्रोकिट से राजस्थान तक पोचाये जाएगा जुओ तो नर्मदा ये एहीं बेट बनावी दितो छे बे बाजू नर्मदा वचे कबीर वड अहीं नर्मदा में या शान्त छे वर्ष्णो थी वडवाई नो फेलावी ने वड एहीं वडदादा बनी गया छे जाने वड़नू नानू सर्कू वन जोईलो कवी नर्मदेतो वड़ी गाये लू पूरो भास्कियो जाखो दूर थी तुमसे पहाड सर्को तुमसमा पूरो ने जाखो पहाड जे वो देखाये छे यहाँ पे जो वड़ का प्री है वो बहुत सारे एरिये में फेला हुआ इसलिए उसे वड़ दादा बन गया है यहाँ पे हम देखते हैं तो वड़ का छोटा सा चंगल दिखता है और यहाँ पे नर्मदा मिया बिलकुल शान्थ है थाई चेक अहीं रमवा रोकाई जेए पन वड़ दादा आगर शान्थ ने आगना कित नर्मदा मिया आपणने लाड़ती जाने कहे छे बहु समय थाई गयो छे स्नान करीने आगर वदो यहाँ पे वड़ दादा और नर्मदा मिया क्या कहते हैं कि बहुत समय हो गया है यहाँ पे आप स्नान करके फिर आगे जाओ पर जो जो हू ज़र जीवन जे आपड़े ज़रने साचवशू तो ज़र आपड़ने साचवशे खरूँ लेकिन क्या कहते हैं जड़ है मिस पानी है वो जीवन है जो हम पानी बचाएंगे तो वो भी हमें बचाएगा तो आपड़े चालिए बेटने स्तामे छेड़े उपर शुक्लर तिर्थ आगर कुद्रत नूँ एक बिचू सुन्दर तिर्थ अब हम आगे चलते हैं कहां पे शुक्लर तिर्थ पुद्रत का है दूसरा सुन्दर तिर्थ अहीं थी आगर परुच नजी खवे नर्मदा सागर मड से यहां से आगे परुच के पास से नर्मदा मिया है वो सागर में मिलते हैं दरेक नदी छेवटे सागर नेच मड़ेने, पोई भी नदी है, वो छेवटे मिन्स आखिर में समुंद्र में ही जाती है कितलो बतु पूतनी ने दोड़ती नर्मदा अहीं धीमी पड़े छे नर्मदा वियां कितनी उचल कुद करते हुए आते हैं लेकिन यहां पे बहुती वो स्लो हो जाती है पर नर्मदा ते नर्मदा, बीजी नदी हो जेटली दीमी तो पड़ेच शानी सागर माए दूर सुधी पोता नों चिलो करती धसे छे अने पच्छी तेमा फड़ी जाये छे वो समुंद्र पे भी अपना पानी डालती है और फिर वहां पे मिल जाती है समुंद्र के पानी के साथ आवी नर्मदा अपड़ी लोक माता छे, ऐसी नर्मदा हमारी लोक माता है खुजरात की बहुत बड़ी और सुन्दर नदी है आपड़ी आशा छे जीवादोरी छे हम सब की आशा है और जीवादोरी भी है तमने थाय छे ने के मोटा थाई शू त्यारे सगी आखे ने थन गंटा पगे जातेद नर्मदानो प्रवास करी शो आपको ऐसा लग रहा है ना कि आप जब बड़े होगे तब खुद से आप नर्मदा मैया का प्रवास मिस वाँपे घूमने चाहेंगे सब्द समझुदी पंखी नी पाखे ने पाणी ना प्रवा है वहता पाणी पर उचेती नजर राखी ने प्रवानी जें धस्मस्ता तसार बंद उतावडे भैती स्त्रोध देवी देवतानी छंडो ब्रत स्तूती त्वदी पाद पंकजम नमामी देवी नर्मदे ये देवी नर्मदा मैया तारा चरण कमर मां हुँ नमन करूँ छू जबलपूर मत्या प्रदेशनु शहेर नोका विहार होडी मां बेसी ने फर्वू सहेल गाह करवी ते 64 जोगणी, 64 योगीनी आपने त्या पुराणों मा जोगणीनी संक्या 64 चे एवी मानने ता छे गोरि शंकर देवी पार्वति अनिये बगवान शंकर ठेर ठेर, ठेकाने ठेकाने, स्थरे स्थरे मुषर धार, मुषर एटले सांबेल्यू साम्बेला जेवी जाडी तार अहीं वर्साद मेक तनुष, तनुष चेवू, अर्द गोर, सात रंगो मा देखातु रमणिय द्रश्य गामलोको तेने काचपी पन कहे छे शंक जीरू, एक सफेत चिक्णो पत्थर इटा रशी, होशंगाबाद, मत्य प्रदेशना शहरो, वितूद, वीचडी, बेट, नदीके दरियावच्चे आवेलो चमिन पाग शुल पानेश्वर महादे, त्रिशूर धारे शीव, शुखाकारी, सुखी हालत तंदु रस्ति सुक्ल तिर्थ, नदीकी नारे आवेलू प्राचिन तिर्थ, लोक माता, लोकोनु भरल पोष्ण करनार, उचेरनार माता, जिवादोरी, जिवन्नों मुख्य आधार तेंक्यू